आज हम जैसी स्ट्रेसफुल लाइफ जी रहे हैं, जीवन में आपाधापी मची हुई है, तो इस बारे में हमें पहले जान लेना चाहिए कि anxiety और depression आज के समय में अधिकांश लोगों को रहता है। और दुनिया ने इस kesar की ताकत को इतना पहचाना है कि जो विश्व में सबसे बड़ी एंटी डिप्रेसेंट दवाई होती है, एंटी anxiety दवाई होती है, हमारी kesar उसका मुकाबला कर सकती है और उससे भी ज़्यादा फ़ायदा दे सकती है। एक फ़ायदा kesar का और ये होता है कि उन दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट बहुत गंभीर होता है, जबकि हमारी kesar का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, बल्कि साइड बेनिफिट होता है। इंटरनेशनल मेडिकल जर्नल्स जैसे जर्नल ऑफ फाइटोमेडिसिन्स ने रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल के बाद यह फाइंडिंग दी है कि हमारी यह kesar यानी saffron दुनिया की number one anti depressant, anti anxiety दवा है। जैसे जब आप depression का इलाज कराने डॉक्टर्स के पास जाएंगे तो वो आपको जो एंटी डिप्रेसेंट या एंटी anxiety दवा देंगे तो उससे आपको लिबिडो, नींद ना आने की शिकायत यानी इंसोम्निया, फटीग, ओबेसिटी जैसी बहुत सी चीज़ें साइड इफ़ेक्ट्स के रूप में इनाम में मिल जाती हैं। लेकिन अगर आप kesar का उपयोग करेंगे तो ये सारे साइड इफ़ेक्ट से आप बच सकते हैं। kesar का असर इतना जादुई होता है कि अगर कुछ दिनों तक हम इसे थोड़ी-थोड़ी देर के लिए सूंघते भी रहें तो हमारा माइग्रेन, हमारे depression और इंसोम्निया यानी नींद न आने की बीमारी जो है वो चमत्कारिक रूप से ठीक हो जाएगी। आजकल अक्सर ऐसा होता है कि नींद ना आने की शिकायत बहुत लोगों को हो जाती है और वह नींद की घातक दवाएं लेना शुरू कर देते हैं। लेकिन अगर वो kesar को लगातार सूंघते रहें या उसके दो तीन थ्रेड को आधे कप गर्म पानी में घोलकर नियमित उसका सेवन करेंगे तो उनकी यह शिकायत कुछ ही समय में दूर हो जाएगी। यूएसडीए यानी United States Department of Agriculture ने यह पाया है कि kesar यानी saffron में विटामिन बी सिक्स, विटामिन सी और हार्ट हेल्दी एंटीऑक्सीडेंट इतनी अच्छी मात्रा में होते हैं कि यह दिल की सेहत को भी बहुत अच्छा रखती है। हमारी बॉडी में हैप्पी हार्मोन्स यानी एंडोर्फिन्स को भी ये kesar बढ़ाता है। इनमें सबसे प्रमुख होता है डोपामीन, जो हमारे उत्साह के लिए, हमारे सेटिस्फेक्शन के लिए, हमारे एक्साइटमेंट के लिए जिम्मेदार होता है। जब डोपामीन का लेवल बढ़ता है तो हम बहुत सेटिस्फाइड महसूस करते हैं, खुश महसूस करते हैं और यही एक कारण है कि जिससे हमारी सेहत सुधरती है, हमारा depression कम होता है, हमारी anxiety कम होती है और बहुत तरह की जो एक्टिविटीज़ हमारे शरीर में होनी चाहिए वह बढ़ जाती हैं।
kesar न सिर्फ डोपामीन को बढ़ाता है, यानी हमारे हैप्पी हार्मोन को बढ़ाता है, बल्कि ये हमारे ब्लड वेसल्स की जो क्लॉगिंग होती है, यानी जो उसमें ब्लॉकेज आना होता है, उसको भी धीरे-धीरे करके दूर कर देता है, जिससे हमारी बहुत सारी शरीर की जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें इजाफा हो जाता है और इसका असर ये होता है कि हम हार्ट अटैक से अपने आप को बचा सकते हैं। kesar को अगर हम हल्दी के साथ मिला लें तो इसका असर कई गुना बढ़ जाता है। आपने सुना ही होगा कि हल्दी, चंदन और kesar, इसका जो पेस्ट होता है सौंदर्य प्रसाधन के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन हम अगर हम हल्दी और kesar को मिलाकर इसका सेवन करते हैं तो यह पूरी बॉडी का इन्फ्लेमेशन यानी कई तरह के रोगों को दूर करने में बहुत सहायक होता है और इसके जो गुण हैं kesar के वो हल्दी के साथ मिलकर कई गुना बढ़ जाते हैं। अब आइए ये जानते हैं कि हम इस kesar को कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहले एम्प्टी स्टमक अगर हम थोड़ी सी kesar की चाय, kesar की चाय कैसे बनाते हैं हम, kesar के कुछ थ्रेड डाल सकते हैं गर्म पानी में, जब उसका कलर आ जाए तो उसमें पिंच ऑफ टर्मरिक डाल सकते हैं यानी हल्दी डाल सकते हैं, दो पत्तियां पुदीने की डाल सकते हैं, स्वाद के लिए एक दो बूंद हम लेमन की डाल सकते हैं यानी नींबू की डाल सकते हैं। इससे जो kesar चाय बनेगी उसका प्रतिदिन खाली पेट अगर आप नियमित सेवन करते हैं तो आपकी हार्ट हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी। जिन लेडीज़ में पीरियड्स की समस्या होती है वो भी अच्छी हो जाएगी। लेकिन यहाँ एक बात ध्यान में रखने की है कि जिन लेडीज़ को पीरियड्स के दौरान ज़्यादा ब्लीडिंग की शिकायत है, कृपया वे kesar की चाय का उपयोग ना करें।